हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रितु गौरव और स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ritu study point में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सन 2023 साइंस थ्योरी का सैम्पल पेपर जो कि बोर्ड एग्ज़ाम के पर्पज़ से बनाया गया है। जो आपका बोर्ड एग्ज़ाम है, बोर्ड का पेपर है 2023 का, वो इसी बेस पर आने वाला है। इसी तरह के क्वेश्चंस आएंगे और इसी तरह से आपने उसका सॉल्यूशन यहाँ पर देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो और आपको वन बाय वन करके सारे क्वेश्चंस के आंसर देंगे। उससे पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें और हमारी एप्लीकेशन को ज़रूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि एप्लीकेशन में सारे पेपर के सॉल्यूशन आपको डिटेल बाय डिटेल मिल रहे हैं, आपको ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं कुछ निर्देश दिए गए हैं कि इस प्रश्न पत्र में कुल कितने प्रश्न हैं, 30। प्रत्येक प्रश्न के नियत अंक उसके सम्मुख दर्शाए गए हैं। प्रश्न संख्या 1 बहुविकल्पीय है, 2 से 9 तक 1 अंक के हैं, 10 से 15 तक के 2 अंक के हैं, 16 से 23 3 अंक और 24 से 30 4 अंक। इस तरह से ये आपका क्वेश्चन पेपर सेक्शंस में डिवाइडेड है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि इस प्रश्न के प्रत्येक खंड के उत्तर में 4 विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखो। पहला है सोडियम बाइकार्बोनेट का रासायनिक सूत्र H N O three, C H three C double O H, N A H C O three और C three H seven O H. तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा N A H C O three. Sodium bicarbonate का ये रासायनिक सूत्र है। अगर हम बात करें एच एन ओ थ्री नाइट्रिक अम्ल होता है और सभी के नेम अलग अलग हैं। ठीक है, क्वेश्चन खा में देखिए, खा में हमसे बोला गया है कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः होगा। इसके लिए मैंने अपनी सारी वीडियोस में एक बहुत अच्छी ट्रिक बता रखी है जिसको बोला जाता है अनिल। ठीक है, अनिल के नाम से ट्रिक होती है। आ का मतलब होता है अम्ल और ना का मतलब होता है नीला और ला का मतलब होता है लाल। तो यहाँ से कंक्लूजन निकालेंगे कि जो अम्ल होते हैं वो नीले लिटमस को लाल लिटमस में चेंज कर देते हैं। तो अम्लों की जो पीएच वैल्यू होती है 1 से 7 के बीच में होती है। ठीक है, अब हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि लाल लिटमस को नीला कर देता है, तो नीला लिटमस जब नीले को लाल करता है वो अम्ल होता है, तो लाल को जो नीला करेगा वो क्षार होगा और क्षार का पीएच मान 7 से ज़्यादा होता है, इसलिए आंसर हो जाएगा 7। ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन का आंसर हम दे सकते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट में बोला गया है मानव नेत्र के जिस भाग में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वह कहलाता है। तो हिंदी में ऑप्शन देखकर थोड़ी सी दिक्कतें हमें होती हैं इस क्वेश्चन में, क्योंकि इंग्लिश में हम सबको पता होता है रेटिना है, हिंदी में भी याद रखेंगे, दृष्टिपटल बोला जाता है रेटिना, ठीक है। उसके बाद में अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में हमसे बोला गया है कि विद्युत परिपथ में सेल को निरूपित करने के लिए प्रयुक्त प्रतीक। तो सेल को जो निरूपित निरूपित किया जाता है वो इस प्रतीक द्वारा किया जाता है, ठीक है। ये प्रतिरोध का होता है। तो इस तरह से और बाकी सारे सिंबल्स के लिए आपको प्रॉपर एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप सारे सिंबल एक ही बार में लर्न कर सकते हैं, ठीक है। अब अगला है विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक। ऑप्शन फर्स्ट है ओम, सेकंड है एम्पियर, थर्ड है वोल्ट और फोर्थ है ओम मीटर। तो इसका आंसर हो जाएगा ओम। विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, एम्पियर विद्युत धारा का होता है, वोल्ट विभवांतर का होता है और ओम मीटर इसकी चालकता होती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन चार, गोलीय दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच की दूरी कहलाती है। मान लीजिए गोलीय दर्पण है, ये इसका ध्रुव है पी और ये है आपका मुख्य फोकस एफ, इन दोनों के बीच की दूरी कहलाती है फोकस दूरी। ऑप्शन सेकंड इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे हमसे बोला गया है कि रिएक्शन गिवन है हमको F E two O three plus two A L arrow A L two O three plus two F E. तो देखिएगा यहाँ पर इस ए एल ने इस एफ ई को विस्थापित करके खुद इसकी जगह ले ली है, इसलिए इसको विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला है जा बायोगैस का मुख्य अवयव है ऑक्सीजन, अमोनिया, मैथेन, एथेन। तो इसका आंसर हो जाएगा बायोगैस का जो मुख्य अवयव होता है वो होता है मैथेन, ठीक है, ऑप्शन थर्ड। अब अगला क्वेश्चन देखेंगे, question number second. Question number second में बोला गया है पीतल के मुख्य अवयवों के नाम। तो पीतल के मुख्य अवयव होते हैं तांबा और जस्ता, ये होते हैं पीतल के मुख्य अवयव, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है लार में पाए जाने वाले एंजाइम का नाम। तो सभी को पता है लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो लार में पाया जाता है टाइलिन एंजाइम, ठीक है। कौन सा? लार में पाए जाने वाला एंजाइम टाइलिन। इसका काम क्या होता है, ये स्टार्च को शर्करा में तोड़ देता है, ठीक है। टाइलिन एंजाइम का क्या काम होता है, टाइलिन एंजाइम स्टार्च को शर्करा में तोड़ देता है, जिसके कारण जिसके कारण हमारा भोजन हमारे मुख से पाचन क्रिया स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। अगला है बेंजीन तथा पेंटेन का संरचनात्मक सूत्र। तो बेंजीन का होता है सी सिक्स एच सिक्स, वहीं पर पेंटेन की बात करें तो वो होता है सी फाइव एच ट्वेल्व, क्योंकि इसमें सारे सिंगल बॉन्ड होंगे इसलिए ये एच ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव में हमसे बोला गया है कोई विद्युत बल्ब 220 वोल्ट के जनित्र से संयोजित है, बल्ब में इतने एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती है, बल्ब की शक्ति ज्ञात कीजिए, ठीक।
तो शक्ति के लिए फॉर्मूला होता है P is equals to B into I। अब B यहाँ पर गिवन है 220 इंटू आई हमको गिवन है 0.05, ठीक है। अब हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे तो ज़ीरो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन और वन इलेवन, और यहाँ पर पॉइंट लगा लेंगे तो वन वन ज़ीरो यानी एक सौ दस, और शक्ति का मात्रक होता है वाट, तो एक सौ दस वाट की यहाँ पर शक्ति बल्ब प्रवाहित करेगा, ठीक है। अब है एक लिंगी तथा उभयलिंगी पुष्प का एक एक उदाहरण। तो अगर हम एक लिंगी पुष्प की बात करें तो इसका एक उदाहरण हो जाएगा पपीता, ठीक है। एक लिंगी पुष्प का उदाहरण पपीता। वहीं पर अगर उभयलिंगी पुष्प की बात करें तो टमाटर, बैंगन, गुलाब आदि जो भी हैं वो सब उभयलिंगी या द्विलिंगी पुष्प में आ जाते हैं, ठीक है। अब है अगला, सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु का नाम बताना है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा रिपीटेड है, बहुत ज़्यादा। तो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु होती है एच जी, जिसे बोलते हैं मरकरी या पारा, ठीक है। मरकरी या पारा ये होती है सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु। और वहीं पर हम अगर अधातु की बात करें तो सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली अधातु होती है ब्रोमीन। क्या होती है? ब्रोमीन। ये दोनों क्वेश्चन एक साथ क्लियर हो गए। सामान्य ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाने वाली धातु मरकरी और अधातु ब्रोमीन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है, इस लेंस की क्षमता ज्ञात करो। तो लेंस की फोकस दूरी 25 सेंटीमीटर है और क्षमता का फॉर्मूला होता है P बराबर वन अपॉन एफ, जहाँ पर फोकस दूरी मीटर में होनी चाहिए। अभी सेंटीमीटर में है, इसको मीटर में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव और इसके अपॉन में, तो यहाँ पर इसकी हम वैल्यू फाइंड रखेंगे P is equals to one upon F, तो one upon zero point two five, point हटाएंगे, दो ज़ीरो बढ़ाएंगे, इससे इसको डिवाइड करेंगे तो फोर, और इसका मात्रा होता है डायोप्टर, ठीक है। इस तरह से इसका क्वेश्चन का आंसर हम दे सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, ये लास्ट क्वेश्चन है वन मार्क्स का, इसको और देख लेते हैं। ऊर्जा के दो वैकल्पिक स्रोतों के नाम, तो सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा, ये सारी भूतापीय ऊर्जा, सारी जो ऊर्जाएं होती हैं ये सभी ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोतों में आती हैं। तो फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हमने वन मार्क्स के सारे क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। जल्दी आपको इसका पार्ट टू मिलेगा जिसमें सारे टू मार्क्स के क्वेश्चन हम कवर करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए हमारी एप्लीकेशन को। और पार्ट टू के लिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए पार्ट टू। तो, तो अब आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।